अस्सलाम वालेकुम नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Sadiya Ali पे आप सभी का स्वागत है और उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज फिर से आप लोग के पास आ गई हूँ। आज हम बनाएंगे Veg momo. तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए ना मतलब Momo की सब्ज़ी बनाने के लिए जो जो चीज़ों की ज़रूरत है, यह मैंने सब कुछ रेडी करके रख लिया है। ये थोड़ा सा प्याज है जिसको मैंने ऐसे चॉप करके रखा है, और ये दाल है, और ये आलू जो मैंने ऐसे छोटे छोटे पीसेस पे कट करके रखा है, और ये थोड़ा सा धनिया और ग्रीन चिली है जिसका हम chutney बनाएंगे, और ये है मटर जो रात को मैंने भिगो के रखा था, और ये है हरी मिर्च, सात आठ हरी मिर्च होगा यहाँ पे, और प्याज बड़ा वाला एक, बड़ा वाला मैंने प्याज एक लिया है और आ, मतलब डेढ़ प्याज लिया है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, ये है पहले सब्ज़ी बना लेते हैं हम। इसके लिए ना मैंने कुकर को बिठा के इस पर तेल को ऐड करके ना गरम करके अब यहाँ पे प्याज को डाल देंगे और प्याज को दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। प्याज को ना आ, उतना फ्राई करना नहीं है, मतलब ब्राउन करना नहीं है। तो ना यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक को ऐड कर रही हूँ ताकि जल्दी फ्राई हो। और ये है जो हरी मिर्च, इसको भी हमने यहाँ पे ऐड कर दी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ना मैं टमाटो सॉस का यूज़ करूँगी, मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी, थोड़ा सा करूँगी। आप चाहे तो सॉस को और थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, मैं ज़्यादा कर नहीं सकती क्योंकि मेरी अम्मा को बिल्कुल पसंद नहीं है और अगर मैं ज़्यादा दे दूँगी तो उन्हें अच्छा नहीं लगा, मतलब खाएंगे भी नहीं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा सॉस यूज़ नहीं की है, आप चाहे तो कर सकते हैं, उतना ज़्यादा मत कीजिएगा यार, वरना आप भी खा नहीं सकते। और ये है जो मटर, इसको मैंने यहाँ पे डाल दिया है, और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा रेड चिली पाउडर, ये थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और धनिया पाउडर को ऐड करके ना हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ना थोड़ा थोड़ा मसाला इसकी है, ज़्यादा ज़्यादा यूज़ नहीं की है। और ये देखिए हमारा सब्ज़ी का कलर एकदम बढ़िया आया है। और यहाँ पे मैं बड़ा वाला कप से डेढ़ कप पानी ऐड करके ना इसको तीन सीटीज़ के लिए मैं इसे छोड़ दूँगी। तो फ्रेंड्स, मैं तीन सीटीज़ के बाद मिल रही हूँ और ये देखिए हमारा जो पानी है एकदम सूख गया है, यानी हमारा मटर एकदम पक गया है। और यहाँ पे हम अब ऐड कर देंगे दाल और आलू के ऐड करके ना इसको अच्छी तरह से मिक्स करके और थोड़ा पानी ऐड करके, लगभग एक कप पानी को ऐड करके ना मैंने और दो सीटीज़ के लिए इसको छोड़ दूँगी ऐसे, ताकि मटर और दाल जो ना अच्छी तरह से पक जाए, मतलब गल जाए पक के।
तो हमारा, मैं दो सिटीज़ के बाद मिल रही हूँ। तो हमारा जो सब्ज़ी है ना momos का, वो बन के एकदम तैयार है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरे धनिया को भी ऐड की है। तो सब्ज़ी को ठंडा होने के लिए छोड़ते हैं और आते हैं momos की रोटी के ओर। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैदा ले ली है, मतलब मुझे जितना चाहिए, और ये थोड़ा सा बेकिंग पाउडर है जिसको मैंने यहाँ पे डाल के अच्छी तरह से मिक्स करके मैंने नमक भी ऐड की है जो दिखाना मैं भूल गई हूँ। तो इसको पानी डाल के ना हल्का सा मतलब गर्म पानी यूज़ की है मैंने, ताकि अच्छी तरह से मतलब बहुत अच्छा बनता है, सॉफ्ट होता है। ऐसे छोटे छोटे गोले में क्या मतलब ऐसे निकाल के ना उसका रोटी बना लेंगे। और ये देखिए जो सब्ज़ी कितना बढ़िया कलर, कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। यहाँ पे मैंने और थोड़ा सा सॉस डाल के ना इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ली है। अब मैं ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों पे रोटी को बना के ना, ये देखिए ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके, ये देखिए हमारा Momo बन के तैयार है। और इसका जो मुख है ना वाला मारे लिए तो बोला वो मतलब ऐसे ऐसे कर लेना तो Momo मतलब फटने की कोई चांस नहीं रहेगी। तो फ्रेंड्स Momo तो मैंने बना लिया है, अब इसको तो पकाना भी है ना। तो मेरे पास जो इडली का जो कुकर आता है ना इडली बनाने के लिए, वो नहीं है। तो मैं यहाँ मैं ऐसे मतलब अपना देसी जुगाड़ जो है ना वो कर ली है। मैं सिर्फ इस कपड़े को ना मतलब ऐसे काम के लिए सिर्फ यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे पानी था उसके अंदर, सॉसपेन के अंदर पानी था, ऐसे Momo को डाल के ना उसको दस, आठ दस मिनट के लिए रख देते हैं ताकि वो पक जाए। और आते हैं chutney को, chutney के और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा काला नमक ऐड करके ना इसको अच्छी तरह से मतलब chutney बना लेंगे। और फ्रेंड्स फाइनली ये देखिए हमारा Momo बनके एकदम तैयार है। लग रहा है ना कितना मज़ेदार। अब ना इसको मैं तोड़ के दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ना इसको आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है खाने में। एकदम simple सा है, मतलब सबके पास ऐसी चीज़ें होगा बनाने के लिए। अगर सॉस नहीं है ना तो डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिना सॉस के भी बनता है यार। तो फ्रेंड्स अंत में यही कहूँगी कि मेरी ये जो वीडियो है, recipe का वीडियो है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का अच्छा लगे। और अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। और अगर अच्छा ना लगे ना तो भी यार सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, क्योंकि ये सब करने में ना बहुत मेहनत लगता है। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सब खुश रहिए, सलामत रहिए।